So hey guys, welcome back to our YouTube channel. तो गाइस आज हम लोग करने जा रहे हैं कुछ इस टाइप की ब्लैक पैंथर एडिटिंग, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेशन एडिटिंग है। एंड आप लोग को इस टाइप की एडिटिंग करने के लिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहना होगा। और हाँ गाइस, आज के इस वीडियो में जो भी बैकग्राउंड पीएनजी का यूज़ किया है उन सभी का हर बार की तरह लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दिया है मैंने। सो आप लोग जा कर के इजीली डाउनलोड कर सकते हो। और हाँ गाइस, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम लोग आगे भी इस टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो डालने वाले हैं अपने चैनल पर। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो अभी आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम लोग, और सबसे पहले हम लोग ओपन करेंगे पिक्सार्ट ऐप को। तो चलिए गाइस, अब ओपन करते हैं अपने पिक्सार्ट एप्लीकेशन को। ओके तो गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि अभी हम आ चुके हैं पिक्सार्ट ऐप के अंदर, और पिक्सार्ट ऐप के अंदर आने के बाद हम लोगों ने इस बैकग्राउंड को ऐड कर लिया है। और इस बैकग्राउंड को ऐड करने के बाद हम लोगों को जाना है सबसे पहले ऐड फोटो में, और ऐड फोटो में जा कर के हम लोग को अपने मॉडल के कटआउट को ऐड करना है। तो गाइस, मैंने अपने मॉडल के कटआउट को पहले ही निकाल कर रखा है, तो मैं यहाँ से उस कटआउट को यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। ओके सो गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि अभी मैंने अपने मॉडल के कटआउट को ऐड कर लिया है। एंड इस कटआउट कैसे निकालना है आप लोगों को, इस पर मैंने एक वीडियो पहले ही बना कर रखी है, तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग जा कर के उस वीडियो को एक बार ज़रूर से चेकआउट कर लेना। तो अभी हम लोगों ने अपने मॉडल को कुछ इस टाइप से यहाँ पर लगा दिया है। एंड इसे आप लोग को कुछ इसी टाइप से लगा लेना है, और इसे लगा लेने के बाद आप लोग को डन नहीं करना है और कहीं पर भी टैप कर लेना है। इसके बाद आप लोग को राइट साइड में कुछ ऑप्शन मिलते हैं, तो उनमें से आप लोग को ऐड फोटो में जाना है। और यहाँ पर ऐड फोटो में जा कर के आप लोग को एक पत्थर का पीएनजी मिलेगा, तो उसको यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो उसके ऐड करने के लिए हम लोग चलेंगे ऐड फोटो में। ओके सो गाइस, अभी हम लोगों ने इस वाले पत्थर के पीएनजी को ऐड कर लिया है। तो क्या करना है, हम लोगों को कुछ इस टाइप से इस वाले पीएनजी को लगा लेना है। एंड जैसे आप लोग देख सकते हो कि इस टाइप से जैसे हम लोग इसको लगा लेते हैं, सो लगाने के बाद हम लोग इसकी ओपासिटी को एक बार कम करके देख लेते हैं कहाँ पर ये एडजस्ट हो पा रहा है। और आप लोग इसे अच्छे से एडजस्ट कर लेना, ओपासिटी कम या ज़्यादा करके। ओके तो यहाँ पर जैसे ही ये सेट हो जाए उसके बाद आप लोग को जाना है इरेजर वाले आइकन पर। और गाइस, इरेजर वाले आइकन पर जाने के बाद आप लोग को इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है, जो कि आप लोग के मॉडल की बॉडी के पार्ट के आगे आ रहा है, तो उसको इरेज कर लेना है। तो इरेज करने के बाद इसको कर लेना है डन, और डन होने के बाद इसकी ओपासिटी को बढ़ा लेना है। उसके बाद आप लोग को फिर से जाना है यहाँ से ऐड फोटो में, तो आप लोग को कहीं पर भी टैप कर लेना है। और टैप करने के बाद दोबारा से आप लोग को चले जाना है ऐड फोटो में। और अब की बार आप लोग को एक और पीएनजी को मिलेगा, तो ब्लैक पैंथर का ही पीएनजी है वो भी, उसको यहाँ पर ऐड कर लेना है दोबारा से।
ओके सो दूसरी बार गाइस हम लोग को इस वाले पीएनजी को ऐड करना है। और इसको ऐड करने के बाद आप लोग को सबसे पहले लेयर का ऑप्शन मिलता है लेफ्ट साइड में, तो उसको सबसे पहले मूव डाउन कर देना है दो बार, तो जिससे कि ये अपने मॉडल के पीछे की तरफ चला जाएगा पैंथर का पीएनजी। तो उसे जाने के बाद आप लोग को इसे अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। और जैसे ही एडजस्ट हो जाए उसके बाद लेफ्ट साइड में इरेजर का आइकन मिलता है, तो इरेजर में जा कर के उसके नीचे का पार्ट को इरेज कर लेना है। इसे कर लेने के बाद इसको कर लेते हैं डन। और अभी दोबारा से एक बार और हम लोग इसको डन कर लेते हैं। और जैसे ये डन हो जाए तो डन होने के बाद हम लोग को दोबारा से चलना है ऐड फोटो में। और अभी हम लोग को एक विग्नेट के पीएनजी को ऐड करना है, तो चलते हैं दोबारा से ऐड फोटो में। ओके सो गाइस अभी हम लोगों ने इस वाले विग्नेट की पीएनजी को ऐड कर लिया है। तो इस पीएनजी को हम लोग नीचे की तरफ कुछ इस टाइप से लगा लेते हैं। और इसे लगा लेने के बाद हम लोग इसको कर लेंगे डन। सो गाइस जैसे ही ये डन हो जाए तो डन होने के बाद हम लोग को लास्ट में एक बार और जाना है ऐड फोटो में। और अभी लास्ट एक टेक्स्ट पीएनजी को ऐड करना है, तो उसे भी ऐड करने के लिए हम लोग चलते हैं दोबारा से ऐड फोटो में। ओके तो गाइस अभी हम लोगों ने लास्ट में इस वाले पीएनजी को ऐड कर लेना है। और इसका ब्लेंडिंग मोड आप लोग को चेंज करके रख लेना है डार्कनेस, और इसे आप लोग को पूरे पिक पर बढ़ा करके लगा लेना है। तो जैसे ही आप लोग इसे लगा लो, लगाने के बाद इसको कर देना है डन। तो अभी हम लोग का पिक्सार्ट ऐप का ऑलमोस्ट सभी काम कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हम इस फोटो की कलर ग्रेडिंग करते हैं। कलर ग्रेडिंग करने के लिए हम लोग चलेंगे लाइटरूम ऐप के अंदर। तो यहाँ से हम लोग ड्रॉ टूल में आ चुके हैं और ड्रॉ टूल में आकर के इस फोटो को कर लेंगे गैलरी में सेव। और अभी फाइनली ओपन करेंगे लाइटरूम ऐप को। ओके सो जैसे कि आप लोग देखते हो कि अभी हम आ चुके हैं लाइटरूम ऐप के अंदर। और लाइटरूम ऐप के अंदर आने के बाद हम लोग को राइट साइड में कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो इनमें से सबसे पहला टूल होता है सन का टूल। तो यहाँ पर हम लोग इस वाले टूल पर चलेंगे। तो जैसे ही हम लोग सन वाले टूल पर आते हैं तो यहाँ पर हम लोग को फर्स्ट में मिल जाता है एक्सपोजर का ऑप्शन। तो यहाँ से इसके एक्सपोजर को कर लेंगे हम लोग कम, और उसके बाद हम लोग इसके कॉन्ट्रास्ट को भी कम कर लेंगे। एंड इसके बाद नीचे मिलता है हाईलाइट का ऑप्शन, तो हाईलाइट को हम लोग इंक्रीज़ कर लेंगे और करीब इसके सिक्सटी फोर या सिक्सटी के अराउंड इंक्रीज़ कर लेना है। बाकी आप लोग अपने अकॉर्डिंग देख लेना। Then इसके बाद आप लोग शेडो कम कर लेना एंड वाइट बैलेंस को भी कम कर लेना। Then इसके बाद आगे का टूल मिलता है हम लोग को टेम्परेचर का टूल, जो कि थर्मामीटर टाइप होता है। तो अभी उसमें चलते हैं। तो इसमें जाने के बाद हम लोग को इसका टेम्परेचर को कम करना है, तो करीब मैं टेन परसेंट तक इसको रख लेता हूँ। Then इसका टेंट को इंक्रीज़ करना है, तो टेंट को हम लोग करीब फोर या सिक्स के अराउंड रख लेंगे।
एंड इसके बाद ऊपर की साइड में मिल जाता है हम लोग को एक मिक्स का टूल का ऑप्शन, तो उसमें चल देंगे हम लोग। और मिक्स वाले टूल में जा कर के हम लोगों को क्या करना है कि यहाँ से हम लोग को येलो कलर को सिलेक्ट करना है और इसके आगे के येलो कलर के आगे जो भी कलर होंगे उन सभी के सैचुरेशन को पूरा डिक्रीज़ कर लेना है। सिर्फ आप लोग को ब्लू कलर को छोड़ देना है, बाकी जो भी कलर हैं उन सभी कलर्स की सैचुरेशन को डिक्रीज़ कर लेना है। ओके, तो इतना करने के बाद हम लोग को ब्लू कलर को सिलेक्ट करना है और ब्लू कलर की सैचुरेशन को हल्का सा डिक्रीज़ कर लेना है। तो करीब हम लोगों ने ट्वेंटी परसेंट तक कर लिया है। एंड then इसके बाद सेकंड कलर को सिलेक्ट करना है एंड इसके भी सैचुरेशन आप लोग कम कर लेना हल्की सी, जिससे कि आप लोग का फेस वाइट हो जाएगा। एंड लूमिनेंस को इंक्रीज़ कर लेना। तो इतना करने के बाद हम लोग इसको कर लेंगे डन। और अभी डन होने के बाद हम लोग को नेक्स्ट में मिल जाता है एक इफेक्ट का टूल। तो यहाँ से आप इफेक्ट के टूल में आने के बाद हम लोग इस फोटो की क्लियरिटी को इंक्रीज़ करेंगे और क्लियरिटी को इंक्रीज़ करने के बाद नीचे विग्नेट के ऑप्शन को कम कर लेंगे। तो करीब हम लोग ट्वेंटी परसेंट तक रख लेना है। Then हम लोग को जाना है ट्रायंगल वाले आइकन पर और यहाँ से इसमें फर्स्ट में शार्पनेस होता है उसको इंक्रीज़ करना है और यहाँ से मास्किंग को इंक्रीज़ करना है और नॉइज़ रेडिएशन को भी इंक्रीज़ कर लेना है। तो इतना काम करने के बाद आप लोग देख सकते हो कि अपनी जो फ़ोटो बन कर के रेडी हो चुकी है वो काफ़ी कमाल की बनी है। तो आप लोग बिफोर एंड आफ्टर देख ही सकते हो, काफ़ी गजब से एडिटिंग बन चुकी है अपनी। तो I hope guys आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी और इस टाइप की एडिटिंग करना आप लोग सीख गए होंगे। तो अगर आप लोग को वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। सो मैं मिलता हूँ इस टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। सो तब तक के लिए good bye and take care.